शिमला की वादियों में प्रमोद अपने परिवार के साथ रहा करता है। उसके परिवार में उसकी बीवी मोनिका और बड़ा दस साल का बेटा शिविक और आठ साल का छोटा बेटा शुभ है। एक दिन सुबह सुबह शिविक माँ के पास आकर कहता है,
माँ, ओ माँ, कहाँ हो आप माँ?
क्या हुआ बेटा, आज तुम जल्दी कैसे उठ गए?
माँ, आज मैं स्कूल से ट्रिप पर जा रहा हूँ, आप जल्दी से मेरे लिए अच्छा अच्छा खाना पैक कर दो। और माँ, पापा कहाँ हैं?
तुम्हारे पापा और कहाँ घर के पीछे वाले गैराज में होंगे। ऐसा सुन शिविक घर के पीछे बने गैराज में जाता है और आसपास देखने लगता है, लेकिन उसके पापा उसे दिखाई नहीं देते हैं। लेकिन जैसे ही वो पीछे मुड़ता है, प्रमोद ठीक उसके सामने खड़ा होता है।
पापा, आपने तो मुझे डरा ही दिया। कहाँ थे आप? मैं कब से आपको ढूंढ रहा हूँ। यहीं तुम्हारे पास हूँ, मैं तुम्हें ऐसे थोड़ी न जाने दूंगा। लेकिन पापा, मैं तो स्कूल से ट्रिप पर जा रहा हूँ आज। ओह, ऐसा क्या? अच्छा ठीक है, चले जाओ।
शिविक रेडी होकर स्कूल चला जाता है और स्कूल वाले शिविक और बाकी बच्चों को शिमला के पहाड़ों पर कैंपेनिंग के लिए ले जाते हैं। शिविक सभी बच्चों के साथ घूम रहा होता है, लेकिन तभी शिविक के पास एक तितली आती है और शिविक उस तितली को पकड़ने के लिए उसके पीछे जाने लगता है। और कुछ देर में वो पहाड़ी और जंगल के बीच में आ गया था, जहां उसको दूर दूर तक कोई भी दिखाई नहीं देता है। शिविक देखता है कि वो तितली एक पत्थर की चट्टान पर बैठ गई है। तभी शिविक उस चट्टान पर हाथ रखता है और अचानक ही वो चट्टान टूट जाती है और शिविक सीधा एक गुफा में जाकर गिरता है। उसके आसपास काफी अंधेरा था, लेकिन उस गुफा में एक लाल रोशनी काफी तेज चमक रही थी। शिविक भी उस रोशनी की तरफ खिंचा जाने लगता है और कुछ दूर आगे जाने के बाद शिविक देखता है गुफा के बीच में एक पत्थर पर एक लाल रंग का पत्थर रखा हुआ है, जिसकी रोशनी इस गुफा में आ रही थी। तभी शिविक उस पत्थर को छूने के लिए आगे जाने लगता है और तभी उसको एक आवाज सुनाई देती है।
बचाओ मुझे, बचाओ! आ आ, कौन है वहाँ?
शिविक धीरे धीरे आवाज की दिशा में बढ़ने लगता है। कुछ दूर आगे जाता है कि वो देखता है कि सामने की दीवार पर उसके पापा जंजीरों से बंधे हुए हैं। ये देख शिविक भागते हुए अपने पापा के पास जाता है और कहता है,
पापा, क्या हुआ आपको? पापा, कुछ बोलो ना पापा।
प्रमोद इतना कमजोर था कि उसके मुंह से सिर्फ बचाओ बचाओ ही निकल रहा था। तभी शिविक अपने पापा को जैसे ही छूता है, प्रमोद के शरीर में एक पावर आ जाती है और प्रमोद थोड़ा होश में आ जाता है, लेकिन अभी भी वो मोटी जंजीरों को तोड़ नहीं पा रहा था। तब शिविक उन जंजीरों को खोलने की कोशिश में हाथ लगाता है और उसके हाथ लगते ही जंजीरें मिट्टी जैसे टूट जाती हैं और प्रमोद आजाद हो जाता है और अपने बेटे को गले लगाता है। तब शिविक कहता है,
पापा, आप यहाँ कैसे आए? आपको किसने ऐसे बांधा? सुबह तो आप बिल्कुल अच्छे थे और अभी कैसे इतने कमजोर हो गए?
शिविक की बात सुन प्रमोद मन ही मन कहता है,
मुझे जिसका डर था वही हो रहा है। हे शिव जी, मेरे परिवार को बचाना। वो रक्षक मेरे परिवार तक पहुंच गए हैं।
क्या हुआ? कुछ बोलो ना पापा।
प्रमोद कुछ बोले बिना ही वहां चमक रहे लाल रंग का पत्थर और शिविक को लेकर वहां से भागने लगता है। लेकिन तभी गुफा के बाहर तीन बड़े बड़े काले सांप उसको घेर लेते हैं और तीनों सांप उसको अपनी लंबी पूंछ से जकड़ लेते हैं और प्रमोद को उठा उठाकर पटकने लगते हैं। और मौका देखकर एक सांप शिविक को मारने के लिए जाने लगता है। तब प्रमोद गुस्से में चीखता है और एक तेज रोशनी होती है जो सीधा प्रमोद पे आती है और प्रमोद आधा सांप और आधा आ जाता है और उस सांप को अपनी पूंछ में लपेट के घुमाकर काफी दूर फेंक देता है और बाकी दोनों सांप को अपनी पूंछ से उठा उठाकर पटकने लगता है। और उन सांप और प्रमोद के बीच काफी देर तक लड़ाई चलती है, जिसके बाद प्रमोद हारने लगता है क्योंकि वो काफी कमजोर हो चुका था। तब प्रमोद अपनी पूंछ की सारी ताकत से पहाड़ी की एक चट्टान उन सांपों के ऊपर गिरा देता है, जिससे वो दोनों सांप उसके नीचे दब जाते हैं और प्रमोद अपने इंसानी रूप में आ जाता है और जल्दी से शिविक को लेकर वहां से भागने लगता है। और कुछ दूर भागने के बाद एक जगह रुककर प्रमोद कहता है,
बेटा मुझे जाना होगा क्योंकि वो सब मेरे पीछे पड़े हैं। नहीं पापा, मैं आपको ऐसे छोड़कर नहीं जाऊंगा, आप मेरे साथ घर चलोगे। मैं घर आऊंगा, लेकिन अभी नहीं, अभी तुम अकेले जाओ क्योंकि तुम्हें अपनी माँ का ध्यान भी तो रखना है। तुम मेरे बहादुर बेटे जो हो। मुझे कुछ नहीं पता, आप मेरे साथ चलो बस। अच्छा मैं आ जाऊंगा, लेकिन अभी थोड़ा काम है, उसको करने के बाद।
इतना कहते हुए प्रमोद शिविक के हाथ में एक लॉकेट देता है और कहता है,
बेटा ये लॉकेट तुम्हें संभाल कर रखना होगा, इसमें बहुत सारी पावर है जो गंदे लोगों से तुम्हें बचा कर रखनी है, और सही समय आने पर ये पावर तुम्हें मिल जाएगी। गंदे लोग तो ये मुझसे भी छीन लेंगे ना? नहीं, जब तक ये तुम्हारे पास है इसे कोई नहीं छीन सकता। और आज के बाद किसी पर भी भरोसा मत करना, जो जैसा दिखता है वो वैसा होता नहीं है। क्या मतलब पापा?
प्रमोद कुछ बता पाता कि तभी वहां एक विशाल काला नाग आ जाता है और प्रमोद जल्दी से शिविक को अपनी पावर से पहाड़ी के ऊपर भेज देता है और खुद उस सांप से लड़ने लगता है और लड़ते हुए दोनों खाई में गिर जाते हैं। ये देख शिविक रोते हुए वहीं बेहोश हो जाता है और जब उसको होश आता है तो वो अपने घर पे होता है और कहता है,
माँ, वो पापा गिर गए, बचाओ उनको, चलो चलो मेरे साथ, बचाओ उनको।
क्या हुआ बेटा, पापा कहाँ गिर गए, तुम बेहोश कैसे हुए? शिविक इतने सदमे में था कि वो कुछ और बोल ही नहीं पा रहा था। किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था। वहीं मोनिका जब प्रमोद को फोन करती है तो उसका फोन भी नहीं लग रहा होता है। तब मोनिका, शिविक और प्रमोद का पड़ोसी जय तीनों उसी पहाड़ी के पास जाते हैं जहां से शिविक ने प्रमोद को गिरते हुए देखा था। लेकिन जब वो वहां पहुंचे तो वहां कोई खाई नहीं थी और ना ही कोई गुफा जहां प्रमोद कैद था। ये देख शिविक को कुछ समझ नहीं आता और ना चाहते हुए भी वो अपनी माँ के साथ घर आ जाता है, जहां घर आते ही वो प्रमोद को देखता है जो बिल्कुल ठीक था। शिविक प्रमोद को देखकर बहुत खुश हो जाता है और भागते हुए जाता है और अपने पापा के गले लग जाता है और कह,
पापा आप कहाँ गए थे? वो कौन था?
मैं तो ऑफिस में था, तुम किसकी बात कर रहे हो?
शिविक अचानक ही पहाड़ी पे बेहोशी की हालत में उसके टीचर को मिला था और वो शिविक को घर ले आए, लेकिन होश में आने के बाद से ये अजीब अजीब बातें कर रहा था कि पापा को बचाओ, पापा को बचाओ।
पापा, आप तो पहाड़ी पर से गिर गए थे ना? नहीं, तुमने कोई सपना देखा होगा। मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, तुम्हारे सामने हूँ, वो सब भूल जाओ बेटा आप।
प्रमोद के समझाने पर शिविक शांत हो जाता है और अपने पापा को गले लगा लेता है। तभी प्रमोद एक हल्की सी शैतानी हंसी हंसता है और उसकी आंखें लाल रंग में चमकने लगती हैं। दस साल बाद रात के वक्त एक आदमी चोरी छुपे एक मंदिर में जाता है और वहां के पुजारी जो ध्यान में बैठे होते हैं उनसे कहता है।
पुजारी जी, आखिर कब तक इंतजार करना होगा? वक्त हाथों से फिसलता जा रहा है, ऐसा ना हो कि हमारे हाथों में कुछ बचे ही ना।
पुजारी अपने ध्यान से जागते हुए कहते हैं।
<laughs> तुम चिंता मत करो, बाबा भोलेनाथ सब देख रहे हैं, उनकी आज्ञा के बिना कुछ नहीं हो सकता। और एक बार फिर से दो जानी दुश्मन इस धरती पर आने वाले हैं।
तो आदमी इतना सुनकर वहां से चला जाता है। अगले दिन सुबह सुबह प्रमोद के घर शिविक और शुभ दोनों भाई कॉलेज जाने के लिए रेडी हो रहे होते हैं और उसके बाद शिविक कार चलाकर कॉलेज जा रहा होता है कि रास्ते में एक लड़की उसकी कार के सामने आ जाती है, जिस वजह से शिविक बहुत तेज से कार में ब्रेक लगाता है और गुस्से में कार से उतरकर लड़की को डांटने लग जाता है। और तभी शिविक पहली बार ईशानवी को देखता है। सुंदर काले बाल, क्यूट सा फेस। ईशानवी को देख शिविक जैसे खो सा जाता है। तभी अचानक होश में आते ही शिविक ईशानवी को कहता है।
ए लड़की, तुम्हें दिखाई नहीं देता क्या? अरे मरना ही था तो किसी और की कार के सामने आ जाती, न जाने कहां कहां से आ जाते हैं। हाँ, अरे भाई छोड़ो ना, चलो कॉलेज के लिए लेट हो रहे हैं।
शुभ शिविक को कार में बैठने को कहता ही है कि तभी शिविक देखता है कि ईशानवी के हाथों में एक छोटा सा पपी था, जिसको बचाने के लिए वो कार के सामने आ गई थी। ये देख शिविक ईशानवी से माफी मांगने ही वाला था कि तभी ईशानवी कहती है, दिखाई तो तुम्हें नहीं दे रहा था, तुम अमीर बाप के बिगड़े लड़के ऐसे ही होते हो। अगर मैं बीच में नहीं आती तो तुम इस नन्ही सी जान को कुचल कर ही चले जाते, तुम्हें क्या फर्क पड़ता।
आ, सॉरी, मुझे लगा तुम जानबूझकर मेरी कार के सामने आई हो। भाई को माफ करना। और भाई आप चलो, हम लेट हो रहे हैं।
ईशानवी उस छोटे डॉग को लेकर वहां से चली जाती है और शुभ और शिविक दोनों कार से अपने कॉलेज आ जाते हैं। शिविक कॉलेज में खोया खोया सा होता है और कुछ देर बाद ही उनकी क्लास स्टार्ट हो जाती है और शिविक देखता है कि वही लड़की उसके ही कॉलेज में आ गई है। शिविक मन ही मन बहुत खुश होता है और ईशानवी क्लास के अंदर आ रही होती है कि उसको कुछ अजीब सी आवाज सुनाई देती है, लेकिन उसको कुछ समझ नहीं आता। ईशानवी को क्लास में आता देख शुभ उसके पास जाने लगता है और कहता है।
तुम यहाँ तक चली आई मेरे भाई को डांटने के लिए?
शुभ ऐसा कहते हुए ईशानवी के पास आ जाता है। तभी ईशानवी शुभ को धक्का दे देती है और शुभ दूर जाकर गिरता है।
ये देख शिविक भागकर आता है और शुभ गुस्से में कहता है,
पागल हो क्या? दिमाग खराब है इस लड़की का।
तभी शिविक आकर शुभ को उठाकर कहता है।
Thank you. भाई आप ये क्या कर रहे हो? इसने मुझे धक्का दिया और आप इसको thank you कह रहे हो।
तभी शुभ देखता है कि जहां वो खड़ा था वहां फैन गिरा हुआ है। अगर सही समय पे ईशानवी शुभ को धक्का नहीं देती तो शुभ को चोट लग सकती थी। इस पर ईशानवी कहती है, मुझे कोई शौक नहीं है तुम्हारे भाई के पीछे पीछे घूमने में। मैं यहाँ क्लास लेने आई हूँ और अगर आज मैंने तुम्हें धक्का नहीं दिया होता तो आज की क्लास तुम नहीं ले पाते। ऐसा कहकर ईशानवी अपनी सीट पे जाकर बैठ जाती है और सभी लोग ईशानवी को देख रहे होते हैं। उसके बाद क्लास स्टार्ट हो जाती है और क्लास खत्म होने के बाद ईशानवी क्लास से निकलकर घर जाने लगती है। तभी शुभ पीछे से आता है और ईशानवी से कहता है,
सॉरी, मैंने तुम्हें गलत समझ लिया। तुमने तो मुझे बचा लिया, वरना मुझे चोट लग सकती थी।
कोई बात नहीं, तुम्हें सॉरी बोलने की जरूरत नहीं है। ऐसा कहकर ईशानवी वहां से जाने लगती है। तब शुभ कहता है,
अरे रुको तो सही, अब तो हम दोस्त हैं, तो क्या मैं तुम्हें घर छोड़ दूं?
हम कब दोस्त बने? मैं तो तुम्हें जानती तक नहीं हूँ।
उसमें कौन सी बड़ी बात है, मेरा नाम शुभ है और जो सुबह मिले थे वो मेरे भाई शिविक हैं। लो अब बन गए दोस्त।
नहीं, मैं ऐसे दोस्त नहीं बनती हूँ। ऐसा कहकर ईशानवी अपने घर की तरफ पैदल ही निकल जाती है और आगे बस स्टैंड से बस ले लेती है और चली जाती है। शुभ भी अपनी कार से ईशानवी का पीछा करने लगता है। ईशानवी एक सुनसान सी जगह पर बस से उतर जाती है। शुभ कार से थोड़ा दूर खड़ा होकर ईशानवी को देख रहा होता है, क्योंकि शुभ ईशानवी को पसंद करने लगा था। और देखते ही देखते ईशानवी शुभ की आंखों के सामने से गायब हो जाती है। ये देख शुभ कार से उतरकर ईशानवी को ढूंढने लगता है। तभी अचानक ही शुभ को अजीब से किसी के रेंगने की आवाज आती है। ये देख शुभ डर जाता है और तभी शुभ के पीछे ईशानवी खड़ी होती है और कहती है, तुम यहाँ क्या कर रहे हो?
तुम अचानक कहाँ गायब हो गई थी और तुम रात के वक्त इस जंगल में क्या कर रही हो?
तुम क्या मेरा पीछा कर रहे हो? इतने में ईशानवी के पास डॉग्स के बच्चे आ जाते हैं और ईशानवी कहती है, मैं यहाँ इनके लिए आती हूँ, इनको खाना खिलाने के लिए। अब ये देख शुभ वहां से अपनी कार की तरफ आकर कार में बैठ जाता है और कार स्टार्ट करने लगता है, लेकिन कार आगे की तरफ चलती ही नहीं है। शुभ बहुत कोशिश करता है लेकिन उसकी कार आगे नहीं जा रही होती है। इस पर शुभ कहता है,
अब इस कार को क्या हो गया है?
तभी उसके कार के बोनट पे एक काला विशाल सांप फन मार के बैठा हुआ था। उस विशाल सांप ने उसकी पूरी कार को लपेट रखा था। ये देख शुभ जल्दी से अपनी कार से उतरकर भागने लगता है, लेकिन वो विशाल सांप उसको पकड़ लेता है और उसे लपेट लेता है। तब शुभ जोरों से चीखता है।
छोड़ दो मुझे, जाने दो, कोई बचाओ मुझे।
सांप शुभ को निगलने ही वाला होता है कि तभी वहां ईशानवी आ जाती है, जो पास में पड़े पत्थर उठाकर सांप को मारने लगती है, जिससे सांप शुभ को फेंक देता है। इससे शुभ को थोड़ी बहुत चोट भी लग जाती है।
और फिर सांप ईशानवी के पीछे आने लगता है। सांप ईशानवी पे भी हमला करता है और ईशानवी सांप से बचने के लिए साइड हो जाती है, लेकिन पैर फिसलने की वजह से उसके हाथ में चोट लग जाती है। तभी वो शुभ से कह, शुभ जल्दी से जाओ और कार स्टार्ट करो। शुभ तुरंत ही कार में चला जाता है और कार स्टार्ट कर लेता है। इतने में ही ईशानवी की आंखें लाल होकर चमकती हैं और वो सांप वहीं जम जाता है। इतने में ईशानवी वहां से भागकर शुभ की कार में बैठ जाती है और शुभ कार को जल्दी से भगा लेता है और अपने घर पर ही लाकर रोकता है, जहां शिविक और प्रमोद दोनों होते हैं। और प्रमोद शुभ की चोट देखकर गुस्से में कहता है,
ये सब क्या हुआ? किसकी हिम्मत हुई तुम्हें हाथ लगाने की? बताओ मुझे।
पापा कुछ नहीं हुआ, जरा सी चोट है। वो तो अच्छा हुआ ईशानवी वहां थी, इसने ही मुझे आज दो बार बचाया है।
Thank you बेटा, तुम्हें भी चोट लगी है, लेकिन वो था कौन?
अंकल वो एक विशाल सांप था।
क्या सांप?
प्रमोद बिना कुछ बोले ही वहां से चला जाता है। तब शिविक कहता है,
चलो मैं तुम दोनों को दवा लगा दूं, खून बह रहा है।
ऐसा कहकर शिविक पहले शुभ को और फिर जैसे ही ईशानवी को दवा लगाने के लिए उसका हाथ छूता है, उसको कुछ दिखाई देता है, जैसे शिविक को कोई लड़की चाकू मार रही है जिसकी गर्दन पे एक टैटू बना हुआ है। इतने में ही ईशानवी कहती है, मैं अपने आप लगा लूंगी। वहीं दूसरी तरफ एक गुफा में एक तांत्रिक कुछ पूजा कर रहा होता है कि तभी उसके पास एक आदमी आता है जो कहता है,
आज फिर वो मेरे हाथों से मरते मरते बचे। अगर जल्दी उसको मारा नहीं गया तो हमारी मुश्किलें और बढ़ सकती हैं। हमें उसे मारना ही होगा। तुम चिंता मत करो, उसकी मौत का टाइम आने ही वाला है। वो अपनी मौत के नजदीक है।
वहीं रात के वक्त शिविक अपने रूम में सोया हुआ था कि तभी उसको बीन की आवाज सुनाई देने लगती है और शिविक को बेचैनी होने लगती है। शिविक नींद से जागता है और पीछे की खिड़की से जंगल की तरफ भाग जाता है और अचानक ही वो बीन की आवाज काफी तेज हो जाती है और शिविक अपना सर पकड़कर जमीन पर बैठ जाता है। तभी एक तेज लाल रोशनी होती है। शिविक अपना सर पकड़े हुए जमीन पे बैठा हुआ होता है कि अचानक ही उसके शरीर से एक तेज रोशनी निकलने लगती है। जैसे जैसे वो लाल रोशनी तेज होती जा रही थी, शिविक का दर्द भी बढ़ता जा रहा था। दर्द में शिविक कहता है,
आ, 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 आखिर ये सब क्यों हो रहा है? मेरे सर में दर्द क्यों हो रहा है इतना? आ, आ।
शिविक दर्द में चिल्लाने लगता है कि तभी शिविक देखता है कि उसके सिर का दर्द अचानक ही बंद हो गया है और जैसे ही वो खड़ा होने लगता है, वो देखता है कि उसकी स्किन अपने आप निकल रही है। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा होता है। उसकी स्किन किसी पपड़ी की तरह अपने आप गिरने लगती है और लाल रोशनी अचानक काफी तेज हो जाती है।
और तभी शिविक का रूप बदलने लगता है और देखते ही देखते शिविक आधे नाग और आधे इंसान में बदल जाता है। उसका ऊपर का शरीर इंसान का और नीचे का एक विशाल नाग का हो चुका था। ये देख शिविक कहता है,
हाँ, ये सब क्या हो रहा है मेरे साथ? हाँ, कौन हूं मैं?
इतने में वहां उसके घर में काम करने वाले एक बाबा आते हैं जो कहते हैं,
बेटा, मैं जानता हूं तुम कौन हो, लेकिन पहले तुम्हें इस शक्ति को कंट्रोल करना होगा और अपने इंसानी रूप में आना होगा। उसके बाद मैं तुम्हारे सारे सवालों के जवाब दूंगा।
इसके बाद शिविक खुद पे कंट्रोल करता है और अपने इंसानी रूप में आ जाता है। उसके बाद बाबा कहते हैं,
तुम नागलोक के राजा हो। मैं कल तक एक मामूली इंसान था, मैं कोई राजा नहीं हूँ। मैं तुम्हें कहानी सुनाता हूँ जो मुझे मेरे दादा ने सुनाई थी। आज के करीब सौ साल पहले एक मूल नक्षत्र में नागलोक का द्वार धरती लोक पे खुला, जहां से नागलोक के राजा शिवंश धरती पे आए और यहाँ घूमने लगे। उसी समय उनकी मुलाकात एक इंसान से हुई जिसका नाम काव्या था। शिवंश को काव्या से मोहब्बत हो गई थी, लेकिन शिवंश ये बात अच्छे से जानते थे कि एक इंसान से प्यार की सजा नाग को मिलकर ही रहती है। फिर भी उन्होंने अपने प्यार को चुना और काव्या के साथ हमेशा के लिए धरती लोक पर रहने का निर्णय किया। लेकिन कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। इसी धरती लोक पे जहां इच्छाधारी नाग है, वहीं कई और भी जीव होते हैं जो इच्छाधारी होते हैं, और एक जीव भेड़िया भी है। और जयवंत नाम के भेड़िया को काव्या से प्यार हो गया था। और जब जयवंत को मालूम हुआ कि शिवंश भी काव्या को प्यार करता है, तो उसने ठान लिया कि वो शिवंश को मार देगा। वहीं दूसरी तरफ शिवंश काव्या को अपने बारे में सब सच बता देता है। काव्या, मैं तुम्हारे धरती लोक का नहीं हूँ, मैं नागलोक का राजा हूँ और मुझे तुमसे प्यार है। मैं तुम्हारे लिए एक आम इंसान बनकर धरती पर रह सकता हूँ। लेकिन काव्या उसको ऐसा करने से मना कर देती है और कहती है,
नहीं, तुम्हें ऐसा करने की जरूरत नहीं है। तुम मुझे नागिन बना दो, मैं तुम्हारे साथ नागलोक में रह लूंगी।
ये सुन शिवांश बहुत खुश हो जाता है और उसी वक्त अपने सर पे लगी लाल नागमणि से नागलोक का द्वार खोलता है और काव्या को लेकर नागलोक चला जाता है। और वहां जाकर सभी नागों के सामने वो कहता है, मेरे नागलोक के वासियों, आज से ये तुम्हारी नागरानी है। सभी नाग ये सुन नाचने लगते हैं और शिवांश अपनी नागमणि छूकर उसकी लाल रोशनी काव्या के ऊपर डालता है, जिससे काव्या एक नागिन में बदल जाती है और काव्या भी अब एक इच्छाधारी नागिन बन जाती है। इसके बाद दोनों की शादी हो जाती है। तब शिवांश अपनी लाल मणि देखते हुए कहता है, काव्या, ये लाल मणि शिवजी का आशीर्वाद है जो हम नागों को मिला हुआ है। अब मेरे साथ साथ तुम्हारी भी जिम्मेदारी है इस नागमणि की रक्षा करने की।
आखिर इस मणि में ऐसा क्या है जो इसको इतनी रक्षा की जरूरत है?
ये कोई मामूली मणि नहीं है, ये नागमणि है।
जिस भी किसी के हाथ ये लग जाए वो पूरी दुनिया पर अपना कब्जा कर सकता है, और अगर किसी ने इसे हमारे नागलोक से दूर किया तो शिवजी का क्रोध बरसेगा और पूरी दुनिया एक बार में खत्म। हर एक सौ ग्यारह साल में हमें शिवजी पूजा के समय ये मणि उनको अर्पित करनी होती है, वरना शिवजी का क्रोध सभी पर निकलेगा। ये सब बताकर शिवंश और काव्या सो जाते हैं। अगले दिन जब शिवंश जागता है तो वो देखता है उसके आसपास काव्या नहीं होती है और उसके पास उसकी नागमणि भी नहीं है। शिवंश को कुछ समझ नहीं आता और मणि ना होने की वजह से वो हर पल कमजोर होने लगता है। इसका पता पूरे नागलोक को भी चल जाता है। तब नागलोक के गुरु अपनी शक्ति से शिवंश को एक बार फिर से धरती पर भेजते हैं ताकि वो काव्या और मणि को ढूंढ सके। शिवंश धरती पर आ जाता है और काफी ढूंढने के बाद भी उसको काव्या नहीं मिलती और परेशान होकर वो जंगल में बैठा होता है कि तभी उसको काव्या की आवाज आती है।
शिवांश बचाओ मुझे, कहाँ हो तुम, बचाओ मुझे।
काव्या तुम कहाँ हो? मैं यही हूँ, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा।
देखो तो सही, नागलोक के राजा अपनी रानी को बचाने आ ही गए।
छोड़ दो काव्या को, अगर उसे कुछ हुआ तो तुम जिंदा नहीं बचोगे।
ऐसा क्या? तो ठीक है, ये लो अपनी नागिन, मुझे तो बस ये नागमणि चाहिए थी।
तुम ठीक तो हो ना?
हाँ मैं तो ठीक हूँ, लेकिन नागमणि?
शिवंश काव्या को अपने पीछे कर जीवंत से कहता है, जीवंत अपनी जान की खैर चाहते हो तो नागमणि वापस कर दो, वरना अच्छा नहीं होगा।
अच्छा तो तुम्हारे साथ नहीं हुआ, तुमने एक बार भी नहीं सोचा कि आखिर नागमणि मुझ तक आई कैसे? हाँ? मैं तो एक भेड़िया हूँ, नागलोक में कोई भेड़िया तो जा ही नहीं सकता, तो नागमणि मेरे पास कैसे आई? हाँ हाँ बोलो बोलो।
शिवंश इस बारे में सोच ही रहा होता है कि पीछे से काव्या शिवंश को चाकू मार देती है और हंसते हुए कहती,
<laughs> अरे मेरे भोले नाग, वो मैं थी जिसने नागमणि लाकर जयवंत को दी थी, क्योंकि मैं सिर्फ जयवंत से प्यार करती हूँ। ये सब मैंने उसी के लिए ही किया। अब जयवंत दुनिया में सबसे ताकतवर होगा और मैं उसकी रानी बनूंगी, रानी। <laughs>
शिवंश, तुझे पता है कि तुझे किस बात की सजा मिल रही है? क्योंकि तूने उस लड़की से प्यार किया जिसे जयवंत हासिल करना चाहता था। तुझे तो मरना ही था, तूने मेरा प्यार चोरी करने की कोशिश जो की, हाँ, और अब तू मर। तुझे सिर्फ ये नागमणि ही बचा सकती है, लेकिन अब ये मेरे पास है, मैं इस पूरी शक्ति का मालिक। <laughs>
मैंने सच्चे दिल से प्यार किया था और अगर मेरा प्यार सच्चा होगा तो वो मुझे जरूर मिलेगा। ऐसा कहकर शिवंश बेहोश हो जाता है। तब काव्या जीवंत की तरफ जाने लगती है और कहती है,
अब हमारे रास्ते में कोई नहीं है, चलो जीवन शादी कर लेते हैं।
जीवंत हंसते हुए कहता है,
अरे पागल लड़की, जिसके पास इतनी शक्ति हो वो तुझ जैसी एक नागिन से शादी क्यों करेगा? तू तो मेरे लिए सिर्फ एक मोहरा थी, मुझे जो चाहिए था वो मेरे पास है। <laughs>
ऐसा कहकर जयवंत नागमणि की रोशनी से काव्या पर हमला करता है और काव्या दूर जा गिरती है। और तब काव्या को एहसास होता है कि शिवांश ही उससे सच्चा प्यार करता था। वो शिवांश के पास जाकर कहती है,
मुझे माफ कर दो शिवांश, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगी, चाहे मेरी जान चली जाए।
ऐसा कहकर काव्या अपने नागिन रूप में आ जाती है, जिसमें आधा शरीर उसका इंसान और आधा नागिन का होता है, और वो जयवंत पर हमला कर देती है। जयवंत काफी घायल हो जाता है। तब जयवंत अपने भेड़िया रूप में आता है और काव्या से लड़ाई करने लगता है, लेकिन काव्या जयवंत को उठाकर जमीन के अंदर दबा देती है, जिससे जयवंत वहीं मर जाता है। और तब काव्या उससे नागमणि लेकर शिवांश को दे देती है, जिससे शिवांश थोड़ा थोड़ा ठीक होने लगता है। लेकिन तभी वहां दो काले नाग आ जाते हैं जो काव्या को जकड़ लेते हैं और शिवांश को मारने ही वाले होते हैं कि काव्या की आंखें गुस्से में लाल हो जाती हैं और वो दोनों को पकड़कर हवा में उठाकर फेंक देती है और शिवांश से कहती है,
तुम यहाँ से जाओ, मैं इन दोनों को देख लूंगी।
शिवांश वहां से चला जाता है और तभी वहां पर दोनों नाग अपनी पूरी ताकत से काव्या पर हमला करते हैं और काव्या को मार देते हैं। और उनमें से नाग ककोरा कहता है, ये नागिन तो मर गई, लेकिन वो नाग भाग निकला। दोनों नाग आगे जाकर शिवांश को ढूंढने लगते हैं। तभी काव्या को थोड़ा होश आता है और वो कहती है,
हे भोलेनाथ, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है, मुझे माफ करना और मुझे हर जन्म में शिवांश की पत्नी बनाना।
ऐसा कहकर काव्या अपना दम तोड़ देती है। इसका पता शिवांश को भी लग जाता है कि काव्या अब इस दुनिया में नहीं रही। शिवांश उसी हालत में एक ऋषि की झोपड़ी में पहुंचता है और वो ऋषि बहुत ज्ञानी होते हैं। वो शिवांश को देखते ही उसका असली रूप जान जाते हैं। तब शिवांश उनको नागमणि सौंप देता है। तब ऋषि कहते हैं, नागराज आपको वापस आना है और मैं आपकी नागमणि को मंत्रों से सुरक्षित करके रख दूंगा। जब भी आप इस दुनिया में वापस आओगे, आपके छूने से ही नागमणि अपने असली रूप में आ जाएगी, वरना ये बस एक पत्थर समान दिखेगी। ऋषि की बात सुन शिवांश भी अपना दम तोड़ देता है। तो बेटा तुम ही हो जो उस नागमणि के रक्षक हो, तुम ही नागलोक के राजा हो। तुम्हें वो मणि हासिल करके शिव भगवान को अर्पित करनी होगी। अगर वो किसी गलत लोगों के हाथ लग गई तो ये दुनिया खत्म हो जाएगी। बाबा आप चिंता ना करें, मैं नागमणि वापस ला कर रहूंगा।
शिविक को अब सब कुछ याद आ चुका था, लेकिन उसको अभी भी काव्या का चेहरा ठीक से याद नहीं आया था। इसी सोच में शिविक अपने घर की तरफ बाबा के साथ जाने लगता है। तभी वहां एक पेड़ के पीछे कोई शिविक और बाबा की सारी बातें सुन रहा होता है और उनके जाने के बाद वो शख्स कहता है,
तुम्हें क्या लगता है शिविक, सिर्फ तुम ही वापस आए हो नागमणि को हासिल करने? मैं भी वापस आया हूं उस नागमणि और तुमसे तुम्हारा सब कुछ छीनने <laughs> और उसके बाद तुम्हें मौत देने।
जंगल से घर में जाते हुए शिविक बाबा से कहता है,
बाबा, आखिर नागमणि इस वक्त कहाँ है? मैं कैसे उसको ढूंढूं? बेटा, कल तुम पहाड़ी वाले पुजारी जी के पास चले जाओ, उनके पास तुम्हारे सभी सवालों के जवाब होंगे।
और अगले ही दिन सुबह सुबह शिविक पहाड़ी वाले पुजारी के पास जाता है, जो मंदिर के अंदर ध्यान में लीन थे। शिविक जैसे ही मंदिर में कदम रखता है, पुजारी जी का ध्यान टूट जाता है और तभी वो शिविक को कहते हैं,
आओ बेटा आओ, इतने समय से मुझे तुम्हारा ही इंतजार था। क्या आप मुझे जानते हैं? हाँ, मैं तुम्हारा बीता हुआ कल भी जानता हूँ। तो आपके पास मेरे सभी सवाल के जवाब हैं?
पुजारी उठकर शिवजी की मूर्ति के पास जाता है और वहां से एक फूल लाकर माथे लगाते हुए शिविक को दे देता है और कहता है,
तुम्हारे सभी सवालों के जवाब तुम्हारे बीते हुए कल में है। बोलो जय भोले की।
शिविक फूल लेकर अपनी जेब में रख लेता है और घर जाने लगता है। तभी शिविक पुजारी की बात सोचता है। उसी वक्त उसे अपने बचपन की वो बात याद आ जाती है जहां उसने अपने पिता प्रमोद को एक गुफा में कैद देखा था, लेकिन सबके कहने पर कि शिविक ने वो सपने में देखा था, शिविक उसको भूल ही गया था। अब शिविक को याद आता है कि उसके पिता ने उसको एक लॉकेट भी दिया था। शिविक अपनी कार से जल्दी घर आता है और लॉकेट ढूंढ लेता है और जैसे ही पहनता है उस लॉकेट से लाल रोशनी निकलने लगती है और वो लॉकेट अपने आप गले में पड़े हुए भी हवा में तैरने लगता है, जैसे कि वो रास्ता बता रहा हो। और थोड़ी ही देर में लॉकेट वापस नॉर्मल हो जाता है। शिविक को कुछ समझ नहीं आता है और शिविक अपने कॉलेज चला जाता है, जहां कॉलेज में शुभ और ईशानवी दोनों हंस हंस कर बातें कर रहे होते हैं। शिविक मन ही मन कहता है।
आज मैं ईशनवी को अपने मन की बात बता कर ही रहूंगा।
वहीं ईशानवी शिविक को अपने पास आते हुए देख लेती है और वहां से जाने लगती है। तभी ईशानवी का पैर फिसल जाता है और ईशानवी गिरने ही वाली होती है कि शिविक भागते हुए आता है और ईशानवी को पकड़ लेता है, जिससे ईशानवी गिरने से बच जाती है। तभी ईशानवी को पास का एक दृश्य दिखाई देता है, जहां ईशानवी किसी का हाथ पकड़कर नागलोक के अंदर जा रही है। तभी शुभ कहता है।
भाई, तुमने तो ईशनवी को आज बचा ही लिया।
ईशानवी मन ही मन कहती है, कौन हो तुम, दोस्त या दुश्मन?
तुम ठीक हो ईशनवी?
ईशानवी होश में आते हुए कहती है, हाँ मैं ठीक हूँ, thank you. ऐसा कहकर ईशानवी क्लास की तरफ चली जाती है।
और शुभ शिविक के पास आता है और कहता है,
क्या भाई तुम तो हीरो बन गए। अच्छा चुपचाप से पढ़ाई पे ध्यान लगा, मुझे मक्खन मत लगा। चल अब।
ऐसा कहते हुए दोनों क्लास की तरफ चले जाते हैं। कॉलेज खत्म होने के बाद सभी अपने घर जा ही रहे होते हैं कि शिविक देखता है उसकी लॉकेट में से फिर से लाल रोशनी आ रही है। शिविक तुरंत ही कॉलेज के बाहर चला जाता है और अकेले में जाकर लॉकेट को देखता है। अब लॉकेट लाल होने के साथ साथ हवा में उड़ भी रहा था, जैसे वो शिविक को आगे दिशा में जाने का रास्ता बता रहा हो। ये देख शिविक को याद आता है और शिविक कहता है,
ये तो वही पहाड़ी है जहां मैं स्कूल की ट्रिप से गया था, और वहां जो मैंने देखा उस बात पर किसी ने यकीन ही नहीं किया था। आखिर इस पहाड़ी और इस लॉकेट का क्या रिश्ता है, पता करना होगा।
ऐसा कहकर शिविक पहाड़ी की तरफ जाने लगता है। तभी शुभ कार लाकर शिविक के पास रोकता है और कहता है,
भाई यहाँ कहाँ जा रहे हो? कुछ काम है मुझे। ठीक है भाई, मैं अपने दोस्तों के साथ घूमने जा रहा हूँ, मिलते हैं रात में।
ऐसा कहकर शुभ वहां से चला जाता है और शिविक पहाड़ी की तरफ चलने लगता है। शिविक कुछ दूर आगे ही जाता है। दूर एक भेड़िया शिविक को देख लेता है और भेड़िया जंगल में भागते हुए सीधा प्रमोद के घर जाता है और एक इंसानी रूप लेकर घर के अंदर जाकर मोनिका से कहता है,
जिसका डर था वही हो रहा है। वो शिविक पहाड़ी पे गया है, कहीं उसे हमारा राज ना पता लग जाए। कुछ करो।
मोनिका जल्दी से किसी को कॉल करती है और कहती है,
अगर तुम लोगों से कुछ नहीं हो रहा है तो वापस चले जाओ। तुम दोनों जहाँ से आए हो किसी काम के नहीं हो।
ऐसा कहकर मोनिका फोन काट देती है। वहीं शिविक पहाड़ पर चढ़कर एक जगह रुक जाता है और कहता है,
अब इसके आगे तो जाने का रास्ता ही नहीं है। आखिर कहाँ है वो गुफा? क्या वो सब एक सपना ही था?
इसी सोच में शिविक वहां से जाने लगता है कि उसका पैर एक पत्थर से टकरा जाता है और उसकी जेब में रखा शिवजी का फूल जमीन पे गिर जाता है। जब शिविक फूल को उठाने के लिए नीचे झुकता है तो वो देखता है पहाड़ी जहां खत्म हो रही है उसके बिल्कुल नीचे से एक रास्ता जा रहा है। तब शिविक फूल उठाकर उस रास्ते पे आगे जाने लगता है और थोड़ा आगे जाने पे वहां पर कुछ नहीं था, एक पहाड़ के सिवा। शिविक निराश होकर जाने ही लगता है कि तभी उसके गले का लॉकेट हवा में उड़ने लगता है और गुफा की तरफ जाने का इशारा करने लगता है। तब शिविक कहता है,
ये सब क्या है? आखिर ये लॉकेट क्या बताना चाहता है? सामने तो सिर्फ एक पहाड़ है, इसमें आगे जाने का कोई रास्ता भी नहीं दिख रहा है।
तभी शिविक उस पहाड़ के पास जाता है और जैसे ही अपने गले के लॉकेट को उतार कर उस पहाड़ पे टच करता है, वो पूरा पहाड़ लाल रोशनी से चमकने लगता है। तब शिविक कहता है,
ये कोई पहाड़ नहीं है, इसको तोड़ना होगा, तभी इसके राज का पता लगेगा।
तब शिविक नाग का रूप ले लेता है, जिसमें उसका ऊपर का शरीर इंसान का और बाकी नाग का हो जाता है।
इसके बाद शिविक अपनी लंबी सी पूंछ से उस पहाड़ को तोड़ने लगता है और पहाड़ के कुछ पत्थर टूटने भी लगते हैं। लेकिन इतने में वहां दो काले नाग आ जाते हैं। काकोरा और उसका भाई कुंभ दोनों मिलकर शिविक पर हमला करने लगते हैं। दोनों शिविक को पूंछ से पकड़कर उठा उठाकर फेंकने लगते हैं। ऐसे शिविक को काफी चोट लग जाती है और काले नाग शिविक को मारने आगे जा ही रहे होते हैं कि तभी वहां एक भेड़िया आ जाता है जो एक नाग को अपने मुंह से पकड़कर दूर फेंक देता है और भेड़िया गुर्रा कर दोनों काले नागों को वहां से भगा देता है। और शिविक खुद को संभालते हुए जंगल के बाहर जाने लगता है और कुछ ही देर में जंगल से बाहर भी आ जाता है। शिविक घर जाने के लिए आने वाली गाड़ियों से लिफ्ट लेने लगता है। तभी उसके पास एक कार आकर रुकती है। उसमें ईशानवी होती है जो शिविक को ऐसी हालत में देख उसको अपनी कार में बिठा लेती है और ये सब कैसे हुआ, तुम ठीक हो?
हाँ मैं ठीक हूँ। मैं जंगल जा रहा था, अचानक मेरा पैर फिसल गया तो चोट लग गई। तुम मुझे मेरे घर छोड़ दो।
नहीं, पहले तुम्हें इस घाव में दवा लगाने की जरूरत है, मेरा घर पास में है। तब शिविक ईशानवी की बात मान लेता है और ईशानवी शिविक को अपने घर ले जाती है और वहां उसके घाव पे दवा लगाने लगती है। तभी शिविक ईशानवी का हाथ पकड़ लेता है और अपने प्यार का इजहार कर देता है।
ईशानवी, मैं तुमसे प्यार करता हूँ। तुम मुझे पहले ही नजर में पसंद आ गई थी। तुम्हें कुछ तो ऐसा है जो मुझे तुम्हारी तरफ खींचता है।
ईशानवी शिविक से अपना हाथ छुड़ाते हुए शिविक को थप्पड़ मार देती है और कहती है, मुझे पहले से ही पता था कि तुम्हारी नीयत ठीक नहीं है। मैं किसी और से प्यार करती हूँ जिसके लिए मैंने सदियों तक इंतजार किया है।
मुझे माफ कर दो, मुझे नहीं पता था कि तुम किसी और को पसंद करती हो। वैसे दवा लगाने के लिए thank you, अब मुझे चलना चाहिए।
ऐसा कहकर शिविक अपने घर के लिए निकल जाता है और घर पहुंचकर शिविक देखता है कि उसकी मां मोनिका ने उसके पिता प्रमोद को गले से पकड़कर हवा में लटका रखा है और उसी हालत में मोनिका कहती है,
आज तुम लोगों की गलती की वजह से हमारा किया कराया सब चौपट हो जाता। अगर मैं सही वक्त पे नहीं आती तो क्या होता, कुछ सोचा तुमने? इतने सालों की मेहनत एक झटके में खत्म हो जाती।
तभी शिविक अनजान बनकर घर के अंदर आने लगता है। शिविक को आता देख मोनिका नॉर्मल हो जाती है और प्रमोद का हाथ पकड़कर शिविक के पास आती है और कहती है, शिविक बेटा, इतनी रात में कहाँ से आ रहे हो?
कुछ नहीं माँ, थोड़ा काम था मुझे।
ये चोट कैसे लगी तुम्हें बेटा?
हाँ वो मैं रास्ते में गिर गया था, अब ठीक हूँ।
ऐसा कहकर शिविक अपने कमरे में चला जाता है और यही सोचता है कि उसने अभी क्या देखा और मन ही मन कहता है,
आखिर माँ किस काम की बात कर रही थी? क्या माँ भी नागिन है? और पापा को माँ से इतना डरते हुए पहली बार ही देखा है। आखिर क्या है वो सच जो मेरा परिवार मुझसे छुपा रहा है?
तभी शिविक अपनी रूम की खिड़की से बाहर देख रहा होता है और ठीक उसके ऊपर वाले कमरे में कोई छलांग लगाकर जमीन पे कूदता है और भेड़िए का रूप ले लेता है और वो जंगल में चला जाता है।
शिविक सीधा अपने कमरे में आ जाता है और इन सब के बारे में सोचने लगता है। तभी शिविक के गले में पड़ा लॉकेट एक बार फिर से चमकने लगता है और शिविक जैसे ही पत्थर को छूता है, शिविक के सारे घाव भरने लगते हैं। इसके साथ ही शिविक को एक अजीब सी आवाज सुनाई देने लगती है, जैसे शिविक को कोई अपने पास बुला रहा हो।
यह आवाज किसकी है? मुझे इसका पता करना चाहिए।
ऐसा कहकर शिविक नाग का रूप ले लेता है और उस आवाज का पीछा करता है। वो वापस से उसी पहाड़ पे आ गया होता है जहां कुछ देर पहले ही उसको मारने की कोशिश की गई थी। शिविक देखता है कि अभी भी वो गुफा बंद थी, लेकिन वो आवाज गुफा में से ही आ रही थी। शिविक ने अपनी पूरी शक्ति से एक बार में ही गुफा का दरवाजा तोड़ दिया और गुफा के अंदर चला गया। थोड़ा आगे जाते ही शिविक देखता है कि एक विशाल नाग बर्फ में कैद है और ये आवाज उसी बर्फ से आ रही है।
आखिर ये नाग कौन है और क्यों इसकी आवाज मुझे सुनाई दे रही है? बर्फ को तोड़ना होगा।
ऐसा कहकर शिविक अपनी पूंछ से कई बार बर्फ को तोड़ता है, लेकिन बर्फ पे कोई असर नहीं हो रहा था। तब शिविक अपने लॉकेट की तरफ देखता है और लॉकेट को उस बर्फ के ऊपर रखता है और बर्फ कांच की तरह एक पल में ही टूट जाती है। बर्फ में से नाग आजाद हो जाता है और जैसे ही शिविक उसको छूता है वो नाग अब इंसानी रूप में आ जाता है, जो कोई और नहीं प्रमोद होता है। उसको देख शिविक कहता है,
पापा यहाँ कैसे? इन्हें देखकर तो लग रहा है कि कई सालों से यहाँ कैद है। तो घर पे हमारे साथ रहने वाला वो कौन है? वो सच है या झूठ? मुझे इसका पता लगाना होगा।
ऐसा कहकर शिविक प्रमोद को उठाकर पहाड़ी वाले मंदिर में ले जाता है, जहां पुजारी शिविक को नाग रूप में आता देख उसको एक दीवार की तरफ जाने का इशारा देते हैं। शिविक उस तरफ आगे बढ़ने लगता है और मन में सोचता है,
सामने तो दीवार है, आगे जाने का कोई रास्ता तो दिख ही नहीं रहा है।
इतने में ही एक तेज रोशनी होती है और शिविक सीधा वहां से नागलोक आ जाता है। नागलोक एकदम बंजर पड़ा था। तभी दो विशाल नाग आते हैं और प्रमोद को अपने साथ ले जाते हैं और शिविक इंसानी रूप में आ जाता है और नागलोक को देखने लगता है। शिविक को अपने पुराने जन्म के कुछ पल याद आने लगते हैं, लेकिन तभी वहां नागलोक के गुरु आ जाते हैं, जो कहते हैं,
आ गए तुम। कई सालों से इस दिन का इंतजार हम सभी कर रहे थे। क्या आप मुझे जानते हैं? और ये जगह कौन सी है? क्या मैं पहले यहाँ कभी आया हूँ? हाँ, मैं तुम्हारे बारे में सब जानता हूँ, वो भी जानता हूँ जो तुम्हें अभी तक मालूम ही नहीं है। तो बताएं, मेरी लाइफ उलझती ही जा रही है। क्या सच है क्या झूठ, कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। तुम शांत हो जाओ, मैं तुम्हारे सारे सवालों के जवाब जानता हूँ। ये नागलोक है, यहाँ के सभी वासी नाग और नागिन है, और यहाँ के सबसे पहले राजा थे राजा भीम सिंह, जो तुम्हारे पिता थे पिछले जन्म में।
भीम सिंह के दो और भाई थे, ककोरा और कुंभ। दोनों स्वभाव से दुष्ट थे। अक्सर धरती लोक और नागलोक के लोगों को परेशान किया करते थे, उन पे अत्याचार किया करते थे। जब इसका पता राजा भीम सिंह को लगा तो उन्होंने दोनों को पूरे नागलोक के सामने नाग नागिनों से माफी मांगने को कहा। उस वक्त दोनों ने माफी मांग ली थी और कुछ वक्त भीम सिंह की शादी तुम्हारी माँ के साथ हुई, लेकिन वो तुम्हें जन्म देते ही मर गई। उसी दौरान भीम सिंह को कमजोर कर ककोरा और कुंभ ने अपने पास जादुई मंत्रों से कैदी बना लिया और पूरे नागलोक में कहा कि भीम सिंह अब मारा गया है। तो अब शासन उन दोनों का हुआ। लेकिन तभी एक लाल रोशनी हुई और राजा भीम सिंह सभी नागलोक वासियों के सामने आ गए। तब उन्होंने बताया कि कैसे ककोरा और कुंभ ने धोखे से उसे बंदी बनाया। वो तो नागमणि की शक्तियों ने मुझे आजाद करवा दिया। अपने राजा भीम सिंह की ये बात सुनकर सभी नागलोक के नाग और नागिन ककोरा और कुंभ पर गुस्सा हो गए और उन्हें सजा दिलवाई। जब दोनों भाई कैद में थे तब दोनों भीम सिंह को मारकर नागमणि पर कब्जा करने का सोच रहे थे, क्योंकि जिसके पास भी नागमणि होगी वो ही धरती लोक और नागलोक पर अपना कब्जा कर सकता है। ये सोच दोनों ने एक और योजना बनाई। भाई, हमें कुछ ना कुछ करना होगा, वरना ऐसे तो हमें कभी भी मान सम्मान नहीं मिलेगा इस नागलोक में। अगर मिलेगा नहीं तो हम छीन लेंगे राजगद्दी और नागमणि दोनों ही। लेकिन ये सब होगा कैसे? नागमणि तो सिर्फ भीम के ही पास होती है और वो हमें ऐसे तो देगा नहीं। तुम चिंता मत करो, मेरे पास एक योजना है। ऐसे दोनों भाइयों ने मिलकर भीम सिंह को धोखे से मरवा दिया और जब इसका पता नागलोक के नागों को मालूम हुआ तो उन्होंने ककोरा और कुंभ को नागलोक से हमेशा के लिए बाहर कर दिया और उनकी जान के दुश्मन बन गए। और तब से ककोरा और नागलोक की दुश्मनी चली आ रही है। तुम्हारे पिता के मरने के बाद सभी के मन में सवाल यही था कि नागमणि की रक्षक भीम सिंह थे, उनके बाद अब कौन नया रक्षक बनेगा। तब नागमणि उड़ते हुए तुम्हारे पास आई थी और तुम्हें अपनी रक्षा के लिए उसने चुना था। तुमने भी अपने पिछले जन्म में अच्छे से राज किया था और अपने दोनों चाचा से नागमणि को बचा कर रखा था। फिर वो हुआ जिसका सभी को डर था। तुम धरती लोक पर गए, वहां तुम्हें काव्या नाम की लड़की से प्यार हुआ। उसने धोखे से नागमणि को तुमसे हासिल कर लिया था, जिसके बाद वो लड़की और फिर तुम भी मारे गए थे।
लेकिन नागमणि गायब हो गई थी और उसके बाद से ही नागलोक का बुरा वक्त चालू हो गया था। तुम्हारे पुनर्जन्म का हम सभी को मालूम था, लेकिन जब तक तुम्हारा जन्म नहीं हुआ तब तक हम में से एक एक नाग धरती लोक पर जाकर नागमणि का पता करता रहा और उसकी रक्षा करता रहा। प्रमोद हम में से ही एक है। सबसे पहले उसको ही नागमणि के बारे में मालूम हुआ था, लेकिन वो नागमणि को हम तक ला पाता उससे पहले ही ककोरा और कुंभ ने मिलकर प्रमोद को कैद कर लिया था और इतने सालों बाद प्रमोद वापस आया है। अगर आने वाली इसी पूर्णिमा के दिन भोलेनाथ को नागमणि अर्पित नहीं की गई तो नागलोक के साथ साथ धरती लोक भी नष्ट। लेकिन नाग गुरु, आखिर वो नागमणि है कहाँ और कैसी दिखती है? नागमणि तुम्हारे ही आसपास होगी। नागमणि तुम्हारे अलावा किसी और को नहीं दिखाई देगी। जब तुम चाहोगे तभी किसी और को दिखेगी और नागमणि को दुश्मनों के हाथ लगने से तुम्हें ही रोकना होगा, वरना दुनिया खत्म होने में ज्यादा समय नहीं लगेगा। आप चिंता ना करें, मैं जल्द ही नागमणि का पता लगाता हूँ। आप बस मेरे पापा को जल्दी ठीक कर दो।
ऐसा कहकर शिविक वहां से धरती लोक पे आ जाता है और अपने घर वापस जा रहा होता है ताकि वो अपने दुश्मनों का पता लगा सके। जैसे ही शिविक अपने घर पहुंचता है तो देखता है कि धरती लोक का प्रमोद घर से बाहर निकलकर आ रहा है और देखते ही देखते चमगादड़ बनकर उड़ जाता है, जिसे देख शिविक कहता है,
तो ये एक बहरूपिया है जो मेरे पापा की जगह आज तक हमारे साथ रह रहा था। इसका मतलब आज तक मैं जिसे माँ समझ रहा था वो मेरी माँ भी नहीं है, बस मेरी माँ बनने की एक्टिंग कर रही थी। मेरा अपना कहने को बस अब मेरा भाई शुभ है, क्योंकि वो एक अनाथ है जिसे गोद लिया गया था। वो इन लोगों की तरह नहीं है, वो मामूली इंसान है और मुझे इन बहरूपियों से उसको बचा कर रखना होगा।
ऐसा कहकर शिविक अपने घर में चला जाता है और सो जाता है। अगले दिन शिविक और शुभ तैयार होकर कॉलेज जा रहे होते हैं। तभी शिविक देखता है शुभ ने अपने हाथों में गुलाब का फूल लिया हुआ है और बहुत खुश है। ये देख शिविक कहता है,
मेरा छोटा भाई आज कहाँ जा रहा है? डेट है क्या आज? आ, नहीं भाई, आ, मैं एक लड़की को काफी टाइम से पसंद करता हूँ तो सोचा उसे आज बता ही दूं। अच्छा, कौन है वो? तूने मुझे तो किसी लड़की के बारे में नहीं बताया। चलो मैं आज आपको उससे मिलवा भी दूंगा। चलो चलो जल्दी चलो, लेट हो रहा है।
शिविक और शुभ कॉलेज के लिए निकल जाते हैं और कॉलेज जाकर शुभ सामने बैठी एक लड़की के पास जाता है और नीचे एक पैर पर बैठकर कहता है, I love you too.
I love you.
Shivik अपने भाई के लिए बहुत खुश होता है, लेकिन जैसे ही वो लड़की की शक्ल देखता है वो शॉक्ड रह जाता है।
ये क्या, ये लड़की पसंद है सबको? ऐसा कैसे हो सकता है?
आखिर कौन है वो लड़की जो शुभ को पसंद है और कहाँ है नागमणि, और शिविक कैसे करेगा अपने भाई और नागमणि की रक्षा? देखने के लिए हमारे चैनल Anim Stories को Subscribe करें। Thanks for.